प्रिये दोस्तों, सागत है आपका हमारी चैनल ग्यान सागर। कुट्टा क्यों काटता है? इसके हम तीन काण बताएंगा। एक कुट्टा अराम से बठा हुआ है। आप देखेंगे, एक वक्ती आया उसके पास से गुजर गया। तीसरा वक्ती आया, उसके पास से गुजर गया। तीसरा वक्ती आया, कुट्टा उठा, भौका और उसे काट लिया। क्या कारण था? सुनिया। कुट्टे में घ्रान शक्ति, सोंगने की पावर अत्यधिक मात्रा में पाई जाती है। इसी घ्रान शक्ति के कारण आज हमारे देश में, खुफियावी भाग में कुट्टों की अच्छी पूच्ताज होती है। किसी भी कारिये को वो कुट्टों की साहिता से भली प्रकार सलता लेकते है। तीसरे व्यक्ति पर कुट्टा क्यों छक्टा, क्यों काटा। वो जो दो व्यक्ति थे, निकल गए, वो कुट्टे से डरते नहीं थे। उनके दीमाग में किसी प्रकार की कोई ऐसी बात ही नहीं थी कि कुट्टा बैठा हुआ है। लेकन तीसरे व्यक्ति जब वहां से गुजरता है, तो कुट्टे को देखते ही उसे डर लगता है। कहीं कुट्टा काट ना थे। और यही डर का काण, यही डर की वज़े से उसके शरीर के अंदर से वो भै की तरंगे निकलने शुरू हो जाती है। और वो तरंगों को वो कुट्टा अपनी खान शक्ती की द्वरा सूंग लेता है कि यह व्यक्ति मुझसे डर रहा है, फैफीत है, तरंथ कुट्टा उठता है, फाउकता है और काट लेता है उसे। अब हम आपको अगला दूसरा कारण बताते हैं, कुट्टा किसी भी व्यक्ति को भली प्रकार पहचानता है, यदि किसी व्यक्ति ने बहुत पहले उस कुट्टे को मारा पीठा प्रताडित किया वा, और वो व्यक्ति कुछ दिनों, महीनों के बाद भी, यदि उस कुट्टे के पास से निकलेगा तो कुट्टा पहचान जाएगा उसे और तरंच छप्टेगा उस पर अब हम आपको तीसा कान गता है कुट्टा मनुष्य की वेशभुसा को भी पहचानता है यदि किसी मनुष्य ने यदि किसी मनुष्य ने ऐसी वेशबुसा धर्ण की हो, जो वेशबुसा उसने पहले नहीं देखी हो, जैसे विक्षा मांगने वाले जोगी अजीब अजीब वेशबुसा में आते हैं। आपके गाम में खेल दिखाने वाले बहरुपिया अलग-अलग वेशबुसा में आता है। ऐसी वेशबुसाओं को देखकर जो वेशबुसा उसने देखी नहीं वो त्रंद पहचान जाता है। कोई अनका आदमी हैं यह हमारा आदमी नहीं हो सकता। कुटा उठता है भौकता है और चपट पड़ता है उसके उपर। दोस्तों यह तीन मुख्यकान हैं कुट्ते के भौकने और कातने के। और अधिक जानकानी के लिए हमारी चैनल को प्रस्क्राइब करें।